कांग्रेस ने केंद्र सरकार पर एक बार फिर बड़ा हमला बोला है। कांग्रेस महासचिव केसी वेणुगोपाल, नेता जयराम रमेश और अजय माकन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर केंद्र सरकार पर कांग्रेस की कई अकाउंट्स फ्रीज करने का आरोप लगाया है। अजय माकन ने बताया कि केंद्र सरकार ने बैंकों को लगभग पैंसठ दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए सरकार को हस्तांतरित करने के लिए दबाव बनाया है, जिसमें एआईसीसी, भारतीय युवा कांग्रेस और एनएसयूआई के खाते शामिल हैं।
बड़े दुख के साथ आप सब लोगों को और आप लोगों के माध्यम से देश की जनता को सूचित करना पड़ रहा है। भाजपा की सरकार ने सभी अपनी ऑपोजिशन पार्टीज के खिलाफ और मुख्य ऑपोजिशन पार्टी के खिलाफ आर्थिक आतंकवाद शुरुआत कर दी। हमारे पैंसठ दशमलव आठ आठ करोड़ 65.88 करोड़ के ऊपर परसों भाजपा की सरकार इनकम टैक्स अथॉरिटीज ने डाका डाल करके हमारे पार्टी के कार्यकर्ताओं के पैसे जो उन्होंने अपनी स्वेच्छा से हमारे को मेंबरशिप के माध्यम से एनएसयूआई के स्टूडेंट्स ने अपनी जेब खर्ची काट करके मेंबरशिप के माध्यम से क्राउड फंडिंग जिसका 95 परसेंट सौ रुपए से कम हम लोगों के पास में आया था, वो पैसा हम लोगों के बैंक अकाउंट में जो जमा था उस पे डाका डाल करके, चोरी करके वो पैसा मोदी सरकार अपने पास में लेकर के चली गई।
वहीं केसी वेणुगोपाल ने इसे आर्थिक आतंक बताते हुए कहा कि चुनाव के पहले ऐसा किया जाना मतलब हमें चुनाव लड़ने नहीं देना। कांग्रेस की तरफ़ से ऐसा कभी नहीं किया गया।
On serious matter, they are taking away our money. Basically, this they are stealing our money from the banks. This is a clearly state of affairs to denying the minimum level playing field for a political party to fight an election. Only one question. We are also ruled this country. Whether if any such instance BJP can point out that they had this type of experience by the Congress-led UPA government or Congress government,
उन्होंने कहा कि ये स्पष्ट रूप से लोकतांत्रिक सिद्धांतों और मूल्यों पर हमला है और वे भारत के विपक्ष की आवाज़ को बंद करने की कोशिश कर रहे हैं।
whether BJP has given any income tax as a party.
ये स्पष्ट रूप से तानाशाही का एक उदाहरण है।
This is clearly an attack on democratic.
बता दें कि कुछ दिन पहले ही कांग्रेस ने आरोप लगाया था कि केंद्र सरकार ने कांग्रेस की सभी खाते फ्रीज कर दिए हैं। उस वक्त जानकारी मिली थी कि टेम्पररी बेसिस पर सारे अकाउंट्स खोल दिए गए हैं और कोर्ट में सुनवाई के बाद फैसला लिया जाएगा।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.